जान लेना मेरा नशा है जान लेना मेरी जरूरत है जान लेना मेरी यादत है जान लेना मेरा मसा है मसा है शुरुवात करते हैं देखते रहेगा पूरा विडियो तो दोस्तो मलंग फिल्म एक एक सन एडवेंचर मूवी है जिस फिल्म का डायरेक्शन किया है मोहिस सूरी ने जो इससे पहले आसी की टू और आवारा पंजे सी सांदार फिल्म में डायरेक्ट कर चुके हैं फिल्म को प्रोडूस किया है भुसन कुमार और लवर अंजन ने बात करें फिल्म के श्टार काश्ट के बारे में तो दोस्तो फिल्म के श्टार काश्ट काफी लंभी चोड़ी है जिया दोस्तो आपको बता दे फिल्म में नजर आ रहा है अधित्यरोई कपूर दीसा पतानी अनिल बात की जाए दोस्तो फिल्म के बारे में तो फिल्म का ट्रेलर पेले ही सूपर डूपर हिट हो चुका है लेकिन फिल्म का ट्रेलर सूपर हिट होने के बाद इस फिल्म के बज में तड़का लगाया है इस फिल्म के सोंग्स ने जहां दोस्तों आपको बता दे मलंग फिल्म के जितने भी सोंग्स है सभी के सभी चार्ड बश्टर हिट हो चुके और सभी सोंग लोगों की जुबान पे चड़ चुके है तो दोस्तों एक सांदार ट्रेलर और बढ़िया सोंग्स की वज़े से मलंग फिल्म का जो बस था और लोगों को जिस तरह के इस फिल्म से उमिद थी कि अच्छा म्यूजिक और एक अच्छे स्टोरी हमें देखने को मिलेगी उसी तरह दोस्तों फिल्म साबित हो चुकी है जिया दोस्तों आपको बता दे फिल्म को क्रिटिक्स ने भी काफी बढ़िया रिवियू दिये साथ ही पबलिक के रिवियू जो निकल के आये है वो भी काफी सांदार है जिससे दोस्तों उमिद है कि ये मूवी बोक्स ओफिस पर एक बड़ी सक्सेस हो सकती है अगर दोस्तों बात करें फिल्म के बजट के बारे में तो दोस्तों आपको बता दे मलंग फिल्म जादा तर आउट का प्रेंट और पबलिक सिटी कोष्ट यानि की मार्केटिंग कोष्ट वो है लगभग 10 करोड रुपे इसी के साथ दोस्तों फिल्म का जो टोटल बजट होता है वो हो चुका है लगभग साहट करोड रुपे लेकिन दोस्तों बात के जाए फिल्म के प्री रिलिज बिजनस के बारे में तो दोस्तों फिल्म ने वोक्स ओफिस पर दस्तक देने के पहले काफी अच्छी रिकवरी भी कर ली है जिया दोस्तों आपको बता दे फिल्म के जो सेटेलेट राइट है यानि के टीवी पे दिखाने के राइट्स वो बिक चुके है लगभग 30 करोड रुपे म वही फिल्म के डीजिटल राइट यानि के ओनलाइन स्ट्रीमिंग राइट वो भी के है 22 करोड में बात करें फिल्म के म्यूजिक राइट के तो दोस्तों फिल्म के म्यूजिक राइट भी के है 4 करोड में इसी के साथ दोस्तों फिल्म ने रिलिज होने से पहले अपने सेट लेट राइट डिजिटल राइट और म्योजिक राइट बेच कर टोटल रिकवरी कर ली थी 56 करोड यानी 56 करोड की अब आपको बता दे दोस्तो फिल्म को पहले दिन मोर्निंग वाले सोज में उक्किपिंसी मिली थी लगबग 16 से 18 परसेंट के बीच में वही दोस्तो अप्ट अपने पहले दिन इंडिया से नेट कलेक्शन कर रही है लगबग 7 करोड रुपे वही इस फिल्म का इंडिया ग्रोस कलेक्शन हो रहा है 9 करोड रुपे का बात की जाए फिल्म के ओर सिस कलेक्शन की तो दोस्तो मलंग फिल्म अपने पहले दिन ओर सिस मार्केट में कर रही है लगभग 3 करोड रुपे इसी के साथ दोस्तो मलंग फिल्म का जो पहले दिन का वर्ल्ड वाइट ग्रोस कलेक्शन है वो लगभग 12 से 12 करोड रुपे हो रहा है अब आपको बता दे दोस्तो फिल्म का बजट जहां 7 करोड रुपे है तो इस फिल्म को वोक्स ओफिस की कमई कर जाती है तो ये फिल्म हो जाएगी बोक्स ओफिस पर ब्लोकबश्टर हीट तो आप देखते हैं दोस्तो फिल्म ने अच्छी ओपनिंग तो ले ली है लेकिन क्या ये फिल्म बोक्स ओफिस पर हीट होती है या ब्लोकबश्टर होती है वैसे दोस्तो आपकी क्या आपको क्या लगता है मलंग फिल्म बोक्स ओफिस पर कितने कमई करेगी 80 करोड, 100 करोड या 150 करोड रुपे अपनी राय आप मुझे कमेंड बोक्स में कमेंड करके जरूर बताए और मलंग फिल्म के डेली बोक्स ओफिस कलेक्शन देखने के लिए मेरे और आपके इस चैनल एके भी मेडिया को सब्सक्राइब करना न भूले